हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, आप सभी को स्वागत है इस चैनल पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं झारखंड जीके, जो कि झारखंड के शासन व्यवस्थाएं जैसे कि मुंडा शासन व्यवस्था, नागवंशी शासन व्यवस्था, पड़हा शासन व्यवस्था से क्वेश्चन लिया गया है। यदि आप झारखंड के किसी भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है, इसीलिए वीडियो को बिना स्किप किए पूरा ज़रूर देखिएगा। और दोस्तों, चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा ताकि ये मेरा मोटिवेशन मिल सके, इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन को शुरुआत करते हैं। आज का पहला सवाल, मुंडा समाज में गोत्रों की संख्या कितने हैं? दोस्तों, यदि आप आंसर देना चाहते हैं तो बिल्कुल आप कॉपी पर आंसर लिखते चलिएगा कि कितना क्वेश्चन हमारा सही हुआ है। तो चलिए इसका आंसर कितना हो जाएगा, मुंडा समाज में गोत्रों की संख्या 340 है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पढ़ा राजा का मनोनयन कैसे होता है? तो दोस्तों, पढ़ा राजा का मनोनयन कैसे होता है ये आप कमेंट बॉक्स में या आंसर कॉपी में लिखते चलिएगा, ठीक है। तो पढ़ा राजा का मनोनयन चुनाव के द्वारा होता है, इसका राइट आंसर हो जाएगा चुनाव के द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुंडाओं का धार्मिक प्रधान कौन होता है? तो मुंडाओं का धार्मिक प्रधान कौन होता है, इसका आंसर क्या होगा? तो मुंडाओं का धार्मिक प्रधान जो होता है वो पाहन होता है, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुंडा जनजाति में पाहन को दी जाने वाली लगान मुक्त भूमि को क्या कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? डाली कटारी भूमि कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पढ़ा पंचायत के प्रधान को क्या कहा जाता है? तो पढ़ा पंचायत के प्रधान को मानकी कहा जाता है, याद रखिएगा दोस्तों, पढ़ा पंचायत के प्रधान को मानकी कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागवंशी शासन व्यवस्था का प्रथम शासक कौन था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नागवंशी शासन व्यवस्था का प्रथम शासक कौन था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा फन्नी मुकुट राय। दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नागवंशी शासन का प्रथम शासक जो था वो फन्नी मुकुट राय था, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागवंशी राजाओं द्वारा मुगल शासकों को दिए जाने वाले कर को क्या कहा जाता था? नागवंशी राजाओं द्वारा मुगल शासकों को दिए जाने वाले कर को क्या कहा जाता था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा मालगुजारी कहा जाता था, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानकी लोगों को नागवंशी शासकों द्वारा किस नाम से जाना जाता था? तो मानकी लोगों को नागवंशी शासकों द्वारा भूइहर नाम से जाना जाता था, ओके।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शासन व्यवस्था के बाद नागवंशी शासन व्यवस्था की शुरुआत हुई? तो इसका सही आंसर हो जाएगा मुंडा शासन व्यवस्था के बाद नागवंशी शासन व्यवस्था का शुरुआत हुआ। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागवंशी शासन व्यवस्था में आप आम जनता से कर वसूलने की जिम्मेदारी किसे प्रदान की गई थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा मानकी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह सत्रह सौ पैंसठ में बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी मिलने के बाद नागवंशी शासक किसके प्रति उत्तरदायी हो गए थे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा पटना काउंसिल के प्रति उत्तरदायी हो गए थे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वर्ष कंपनी सरकार ने अस्थायी बंदोबस्त करके नागवंशी नागवंशी राजाओं को जमींदारी बना दिया? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में कॉर्नवालिस के समय अस्थायी बंदोबस्त लागू की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पड़हा शासन व्यवस्था का संबंध किस जनजाति से है? तो पड़हा शासन व्यवस्था का संबंध जो है वो उरांव जनजाति से है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, उरांव जनजाति में गांव के प्रधान को क्या कहा जाता है? तो उरांव जनजाति में गांव के प्रधान को महतो कहा जाता है। ओके, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पड़हा पंचायत शासन व्यवस्था की अंत ग्रामीण पंचायत पड़हा कितने स्तरों में विभक्त होता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पड़हा पंचायत शासन व्यवस्था में दो या दो से अधिक गांवों के बीच विवाद का समाधान कौन करता है? तो पड़हा पंचायत में दो या दो से अधिक गांवों के बीच के विवादों को पड़हा जो होते हैं वही निपटारा करते हैं। ठीक है, आगे क्वेश्चन है, पड़हा पंचायत का प्रमुख कौन होता है? तो पड़हा पंचायत का प्रमुख पड़हा राजा होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पड़हा पंचायत शासन व्यवस्था में जिस मामले का निपटारा ग्राम स्तर पर नहीं होता है वो किसे हस्तांतरित किया जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा पड़हा दीवान को हस्तांतरित किया जाता है। मुंडारी भाषा किस भाषा परिवार के अंतर्गत आती है? तो मुंडारी भाषा जो है ऑस्ट्रो एशियाटिक के अंतर्गत आती है। अगला क्वेश्चन है, मुंडा जनजाति गांव के गांव में युवा गृह को क्या कहा जाता है? तो मुंडा जनजाति गांव में युवा गृह को गीति ओडा कहा जाता है। ओके, क्या कहा जाता है? गीति ओडा कहा जाता है।
बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। यदि वीडियो पसंद आ रहा होगा तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस नागवंशी राजा ने अपनी राजधानी सुतिया से स्थानांतरित करके चुटिया ले गया था? तो ये आपका आंसर हो जाएगा प्रताप राय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा शब्द मुंडा को कहा जाना पसंद नहीं है? तो ये शब्द है कोल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महतो के पंचायती आदेशों को लोगों तक पहुंचाने का दायित्व किसका होता है? तो महतो के पंचायती आदेशों को लोगों तक पहुंचाने का जो दायित्व होता है वो मांझी का होता है, ठीक है। उरांव जनजाति का संबंध किस जनजाति से है? उरांव जनजाति का संबंध किस जनजाति से है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? द्रविड़ जनजाति से है। उरांव जनजाति का संबंध जो है वो द्रविड़ जनजाति से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन नागवंशी शासक जहांगीर का समकालीन था? तो इसका सही सही उत्तर हो जाएगा दुर्जन साल जो था।